दोस्तों, मैच खत्म होने के बाद हमें Rohit sharma और Hardik Pandya के बीच जबरदस्त बहस देखने को मिली। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि मुंबई इंडियंस और गुजरात के खिलाफ खेले गए मैच में मुंबई इंडियंस जीता हुआ मैच हार गई, जिसके बाद Rohit sharma काफी ज्यादा निराश थे क्योंकि उन्होंने काफी अच्छी शुरुआत दिलाई थी। जब मैच खत्म होने के बाद Hardik Pandya Rohit sharma से मिलने आए तो हार्दिक पहले तो उन्हें गले लगते हुए दिखाई दिए और जैसे ही हार्दिक गले लगते हैं Rohit sharma घूमकर हार्दिक से गुस्से में कुछ कहते हुए दिखाई देते हैं। Rohit sharma Hardik Pandya की इस बात से काफी ज्यादा नाखुश थे, वो काफी देर तक उन्हें समझाते रहे। कमेंटेटर का यह कहना था कि Hardik Pandya की कप्तानी शायद Rohit sharma को पसंद नहीं आई। वो चाहते थे कि टिम डेविड से पहले Hardik Pandya बैटिंग करने आए, लेकिन हार्दिक ने पहले टिम डेविड को भेज दिया। शायद इसी कारण से Rohit sharma खुश नहीं थे, इसलिए वो Hardik Pandya को काफी देर तक समझाते रहे। दोस्तों, आपकी राय में अगर Rohit sharma कप्तान होते तो क्या मैच जीत पाते या नहीं, हमें कमेंट में जरूर बताएं।